इस बुलिटिन के प्रावेजक हैं काम्टी मोटर्स छिंदवाडा इन उद्योगों के मात्यम से 1450 लोगों को रोजगार के अफसर पैदा होंगे मौसम में हो रहे परिवर्तन के चलते आम जन पर विपरीत प्रभाव का असर देखने को मिल रहा है डेंगू और मलेरिया के साथ बुखार और सर्दी के मरीजों में दिनो दिन अजाफा हो रहा है इसी को लेकर साज के और नजी अस्पटालों में मरीजों की लंबी कातारे लग रही है जिले में डेंगू के हालात ये है कि बीते 20 दिनों में 34 पॉजटिव मरीजों मिले है तो वही पाच डेंगू प्रिडितों का इलाज जुलास्पताल में जारी है डेंगू को लेकर स्वास्त विभाग के अमले ने अलर्ट जारी किया है इसी के संबन्द में आज सुबह सांसस विविग बंटी साहों ने जिलास्पताल पहुँचकर डेंगू की विवस्थाओं को लेकर जायज लिया है कुंडी पुरा थाना शेतर के सारना बाइपास पर अग्यात लुटेरों ने बाइक सवार से लूट को अंजाम दे कर फरार हो गए पिडिकिवा गोविंदे चंदरवंशी ने बताया कि शुकरवार शनिवार की दरमयानी रात को शहर के निजी अस्पताल में भरती अपने परिजन को देख कर वो वापस लौट रहे थे और उसी दोरान सारना बाइपास के पास तीन अग्यात युफकों ने गाड़ी से ओवर्टेक कर मुझ पर हमला कर मेरे साथ मार पीट की और मेरे पास रखे 10,000 रुपए मोबाइल और मेरे बाइक किच्चा भी लेकर फरार हो गए सुब़ जब मुझे होश आया था तो मैंने धाने जाकर अग्यात लुटेरों के उपर अफाई यार दर्श कराई वहीं इस पूरे मामले पर पुलिस के उपर भी सवाल या निशान खड़े हो रहे है लगभग एक माह पूर वे इसी जगव पर लुटेरों ने लुट की घटना को अंजाम दिया था फिलाल पुलिस द्वारा मामले के जाज की जा रही है मलिक नर्सिंग हूं गए था खाना देने के लिए वहाँ खाना दिया खाना देकर मैं घर जा रहा था इस बीच में तीन लोग रास्ता में तीन लोग ने मुझे रोक लिया मेरे साथ मार पीट पैसा की लूट पार्ट दस जार रुपय थे वो चीने मुवल चीने ब्लुटूथ चीने और मुझे मार पीट कर महानगरों की सुवीदा अब चिन्दवाडा के पूला ग्राउंड कॉंग्रिस कार्याले के पास स्थित कल्पतरू हॉस्पिटल में उपलब्ध है जहां आप पाएंगे दिली से प्रसिक्षित और मदर हुड हॉस्पिटल गुर्गाउं में अपनी सेवाएं दे चुकी चिन्दवाडा जिले की सरप्रतम हाई रिस्क प्रेगनेंसी और निसंतानता की विशेशग्य गाइनेकलोजिस्ट MS DNB डॉक्टर शिवांगी पांडे जहां संतान ही निराज दंपत्यों का इलाज IVF, IUI द्वारा किया ज़ाता है इसके साथ ही सोनोग्राफी, हाई रिस्क प्रेगनेंसी, बारबागर पात का इलाज, टीटी का ओपरेशन और टीटी घुलने का ओपरेशन, बच्चेदानी का ओपरेशन, दुर्विन द्वारा सरजरी, नॉर्मल और ओपरेशन द्वारा डिलीवरी, मासिक धर्म से समस्या बच्चेदानी और अंडाशे के कैंसर के इलाज की सुईदा उपलब्ध है। परासिया BMO डॉक्टर प्रमोद वाचक पर 15 दिनों के भीतर दूसरी बार मामला दर्ज हुआ है। परासिया BMO डॉक्टर प्रमोद वाचक पर 15 दिनों के भीतर दूसरी बार मामला दर्ज करवाया था। उन्हें का पैसा किसको चाहिए तुम तो समझदार हो मुझे क्या चाहिए। तो ऐसा बोलकर मेरे पानस्दी आने की कोशिश किया और मेरा हाथ पकड़ा। तो फिर मैंने डर के मारे फिर मैंने बोला कि सर मेरे मामजी बाहर खड़े आप जल्दी साइन करिया मुझे जाना है। मद्यप्रदेश के पूर्व मुख्यमंतरी कमलनात व पूर्व सांसर नकुलनात ने जल्यवासियों को गुरु पूर्णिमा की हारदिक शुब कामनाय देते हुए कहा कि हमारी संस्कृती में गुरु का अहम स्थान माना जाता है। माता पिता के बाद गुरु गी सबसे बड़े मारक दर्शक है, सार्थक वस अफल जीवन के पीछे उनका आश्चरवाद है। मादिप्रदेश के पूर्व मुक्यमंतुरी कमलनात ने प्रदेशवासि एवं जलेवासियों को गुरु पूर्लिमा की हारदिक शुब कामनाय दी है। संबंदित बिमारियों की इलाज के लिए आज ही आए कल्पतरू होस्पिकल दशेरा मैदान के पीछे पूनम चेंबर संबानी नरेंद्र मोदी के आवान पर एक पीड मा के नाम अभियान के दहद परियावरेंट संरक्षण के मुहीम को आगे बढ़ाते हुए सांसद विविक बंटी सहु ने शेहर के अजानिया टेकरी में किस दुलाई को ग्यारा हजार पौदे लगाने का लक्ष रखा है के शेश्वी प्रधान मंत्री संबानी नरेंद्र मोदी जी ने देश के एक एक नाजीट से अपिल करी है कि पर्रेवरेंट के संरक्षण के लिए एक विरक्ष अपनी मा के नाम से लगाएं मैं अपने छिन्वाडा के समस्त भाईयों बेहनों से निवरेंद्र करना चाहता हूं कि 21 तारीक को अजनिया तेगडी पर हम सभी ने मिलकर के संकल पिया है कि 11,000 विरक्ष अरोपर हम लोग वहाँ पर करींगे आप सभी वहाँ पर साधर आमंत्री थें क्योंकि प्रक्रति नहीं हमें बहुत कुछ दिया है लेकिन हम प्रक्रती को कुछ देते नहीं है आज समय है प्रक्रती को देने का आज समय है विरक्ष लगाने का तो आप साधर आमंत्री थें 21 तारीक को सुबे 9 बजे अजनिया त पर एक पेड़ माके नाम जो कारकम चल रहा है उसमें हमारे चिनवाला जिले की लोगपरी युवा सांसत अधंडी विवेक बंटी साहुजी ने अनुकरणी पहल करती हुए लगबग अजणिया टेकडी में 11,000 ब्रक्ष लगाने का प्रण लिया है जिसमें हम आगरह करते हैं समस्त सहरवासियों से, समस्त सामाजिक संस्थाइं से, समस्त सेक्षणिक संस्थानों से कि अधिक से अधिक संख्या में अजणिया टेकडी पहुंचकर कुस्मेली मंड़ी के पास पहुंचकर रक्षर उपन में भाग ले और चिनवाला को ग्रेन चिनवाला क्लेन चिनवाल अन्साइब करें